Drishti IAS के today's GK program में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था स्वतंत्रता दिवस 2023 की थीम क्या रखी गई है। आपके ऑप्शन थे ऑप्शन ए एक भारत श्रेष्ठ भारत, ऑप्शन बी बढ़ता भारत विकसित भारत, ऑप्शन सी राष्ट्र पहले हमेशा पहले, या फिर ऑप्शन डी राष्ट्र हित में सदैव आगे। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी राष्ट्र पहले हमेशा आगे। आप में से कई व्यूअर्स ने इस प्रश्न का एकदम ठीक जवाब दिया है। इसी तरह अपने सुझाव, प्रतिक्रिया और जवाब हमें भेजते रहिए, हमें इसका इंतजार रहेगा। चलिए अब आगे की बात को एक्सप्लेनेशन से समझते हैं। हाल ही में आज़ादी की छिहत्तरवीं वर्षगांठ और सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने लाल किले पर तिरंगा झंडा फहराया। बता दें कि हर साल प्रधानमंत्री दिल्ली के लाल किले पर राष्ट्रीय ध्वज फहराते हैं और राष्ट्र को संबोधित करते हैं। स्वतंत्रता दिवस देश को ब्रिटिश राज से आज़ादी दिलाने में मदद करने के लिए भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा किए गए कई बलिदानों और संघर्षों की याद दिलाता है। इस वर्ष स्वतंत्रता दिवस की थीम राष्ट्र पहले हमेशा पहले रखी गई है, इसलिए विकल्प सी सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प सी राष्ट्र पहले हमेशा पहले। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। आज के एपिसोड का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रोजेक्ट 17A शब्द की सबसे अच्छी व्याख्या करता है? आपके ऑप्शन है ग्रामीण क्षेत्रों में नवीकरणीय ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए एक पहल, एक सरकारी कार्यक्रम जिसका उद्देश्य परिवहन बुनियादी ढांचे में सुधार करना है, एक रक्षा परियोजना जिसमें उन्नत स्टील लड़ाकू विमानों का निर्माण शामिल है, या फिर उन्नत प्रौद्योगिकी के साथ नौसैनिक जहाजों की एक श्रृंखला का निर्माण। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, उन्नत प्रौद्योगिकी के साथ नौसैनिक जहाजों की एक श्रृंखला का निर्माण। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 17 अगस्त को कोलकाता में पोत विंध्यगिरि का अनावरण करेंगी। इस पोत का नाम कर्नाटक में पर्वत श्रृंखला के नाम पर रखा गया है और यह प्रोजेक्ट 17A फ्रिगेट का छठा पोत है। प्रोजेक्ट 17A को वर्ष 2019 में भारतीय नौसेना द्वारा लॉन्च किया गया था। इसका कुल व्यय लगभग 25,700 करोड़ है। इस प्रोजेक्ट के तहत जहाजों को भारतीय नौसेना के युद्धपोत डिजाइन ब्यूरो द्वारा स्वदेश में ही डिजाइन किया गया है। इस कार्यक्रम के तहत कुल 7 जहाज निर्माणाधीन है। इस प्रोजेक्ट का पहला जहाज नीलगिरी वर्ष 2019 में लॉन्च किया गया था, इसलिए विकल्प डी सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, उन्नत प्रौद्योगिकी के साथ नौसैनिक जहाजों की एक श्रृंखला का निर्माण। अगला प्रश्न है, हवाई द्वीप के माउई द्वीप के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आपके ऑप्शन है, यह हवाई श्रृंखला का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है, इसे वैली ऑयल के नाम से भी जाना जाता है, इसमें एक हम्पबैक व्हेल अभ्यारण्य है, या फिर यह ओशिनिया का हिस्सा है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, यह ओशिनिया का हिस्सा है। यह कथन सही नहीं है, बाकी के सभी कथन सही है। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं।
हाल ही में हवाई के माउई द्वीप पर जंगल की आग से व्यापक क्षति हुई है। बता दें कि माउई एक ज्वालामुखी द्वीप है जो संयुक्त राज्य अमेरिका के हवाई में स्थित है। यह हवाई श्रृंखला का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है। पूर्व पश्चिम प्रायद्वीप को जोड़ने वाले घाटी जैसे स्थल डमरू मध्य के कारण इसे वैली ऑयल के रूप में भी जाना जाता है। इस द्वीप का निर्माण दो ज्वालामुखियों पू कुकुई और हलेकाला द्वारा किया गया है, जो इसे अद्वितीय भूगोल प्रदान करता है। समुद्र तटों, झरनों, Kealia pond national wild life refuge और हलेकाला राष्ट्रीय उद्यान जैसे आकर्षणों के कारण यह एक प्रमुख पर्यटन स्थल है। यह द्वीप हम्बैक व्हेल अभ्यारण्य का भी घर है, जबकि ओशनिया अधिकांश प्रशांत महासागर में फैले द्वीपों का सामूहिक नाम है और माउई इसका हिस्सा नहीं है, इसलिए विकल्प डी सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, ये ओशनिया का हिस्सा है। यह कथन गलत है, बाकी के सभी कथन सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चित Mission LiFe किस मंत्रालय से संबंधित है? आपके ऑप्शन है पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय या फिर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। हाल ही में प्रधानमंत्री ने सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर Mission LiFe पर प्रकाश डाला है। आपको बता दें, Mission LiFe केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत एक पहल है। ये जलवायु परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई में दुनिया की मदद करने के लिए भारत की एक वैश्विक पहल है। ये संयुक्त राष्ट्र द्वारा निर्धारित सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए एक स्थायी जीवन शैली की ओर ले जाता है। लाइफ का विचार भारत द्वारा 2021 में ग्लासगो में 26वें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यानी कॉप 26 के दौरान पेश किया गया था। इसका उद्देश्य व्यक्तियों और समुदायों को ऐसी जीवन शैली अपनाने के लिए प्रेरित करना है जो प्रकृति के अनुकूल हो, इसलिए विकल्प ए सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। अगला प्रश्न है, गोवा मुक्ति आंदोलन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, वर्ष 1510 में गोवा पुर्तगाली उपनिवेश बन गया। कथन दो है, त्रिस्टियाओ डी ब्रागांका कुन्हा को गोवा राष्ट्रवाद का जनक माना जाता है। और कथन तीन है, गोवा पर कब्जा करने के लिए ऑपरेशन विजय चलाया गया था। उपयुक्त में से कितने कथन सही है ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, सभी तीनों कथन सही हैं। चलिए एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। हाल ही में पंजाब में करनैल सिंह इसरू को श्रद्धांजलि दी गई, जिनकी 1955 में गोवा मुक्ति आंदोलन में भाग लेने के दौरान मृत्यु हो गई थी। आपको बता दें, 1510 में एडमिरल अफोंसो डी अल्बुकर्क द्वारा बीजापुर के सुल्तान यूसुफ आदिल शाह की सेना को हराने के बाद गोवा एक पुर्तगाली उपनिवेश बना था, इसलिए कथन एक सही है। गोवा राष्ट्रवाद के जनक माने जाने वाले ट्रिस्टियाओ डी ब्रागांका कुन्हा ने 1928 में कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सत्र के दौरान गोवा राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की, इसलिए कथन दो सही है। 1955 में करनैल सिंह इसरू सहोदराबाई राय के नेतृत्व में गोवा की ओर एक मार्च में शामिल हुए। जैसे ही वह पत्रा देवी गांव में दाखिल हुए, हिंसा भड़क उठी और गोली लगने से 25 साल की उम्र में इसरू की मृत्यु हो गई। 18 और 19 दिसंबर 1961 को गोवा पर कब्जा करने के लिए एक सैन्य अभियान ऑपरेशन विजय को अंजाम दिया गया था। इसके परिणाम स्वरूप 19 दिसंबर 1961 को गोवा को भारत में शामिल किया गया, इसलिए कथन तीन सही है। इस प्रकार तीनों कथन सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, तीनों कथन सही है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इसे 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में लॉन्च किया गया था। कथन दो है, इसमें संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य देश शामिल हैं। उपरोक्त में से कौन सा सही कथन सही है या फिर है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। हाल ही में प्रधानमंत्री ने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के महत्व को उजागर किया। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी आईएसए नवंबर 2015 में पेरिस में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में भारतीय प्रधानमंत्री और फ्रांसीसी राष्ट्रपति द्वारा लॉन्च किया गया था। इसलिए कथन एक सही है। इस पहल का उद्देश्य विकासशील देशों में सौर ऊर्जा को बढ़ावा देना था। इसका सचिवालय भारत के गुरुग्राम में स्थित है। प्रारंभिक चरण में इसे कर्क और मकर रेखा के बीच पूर्ण या आंशिक रूप से स्थित देशों की सदस्यता के लिए खोला गया था, लेकिन 2018 में इसकी सदस्यता संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्यों के लिए खोल दी गई। हालांकि संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य देश इसके सदस्य नहीं हैं, इसलिए कथन दो सही नहीं है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, यानी केवल एक कथन ही सही है। अगला प्रश्न है, भारतीय जैव विविधता के संदर्भ में red-headed vulture की आयुष्मान स्थिति क्या है? आपके ऑप्शन है least concern, near threatened, vulnerable या फिर क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, क्रिटिकली एंडेंजर्ड। हाल ही में उत्तराखंड के कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में हुए एक पक्षी सर्वेक्षण में red-headed vulture की गिनती की गई। बता दें कि red-headed vulture या लाल सिर वाला गिद्ध भारत में पाई जाने वाली गिद्ध की नौ प्रजातियों में से एक है। इसे एशियाई राजा गिद्ध या पांडिचेरी गिद्ध भी कहा जाता है। ये भारत में बड़े पैमाने पर पाया जाता था, लेकिन डाइक्लोफेनाक दवा के प्रयोग के बाद इसकी संख्या काफी कम हो गई। इसकी आयुष्मान स्थिति क्रिटिकली इंडेंजर्ड या गंभीर रूप से लुप्तप्राय है। यह गिद्ध भारत, नेपाल, बांग्लादेश और भूटान में पाया जाता है, इसलिए विकल्प डी सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प डी, क्रिटिकली एंडेंजर्ड। अगला प्रश्न है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी एनजीटी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इसकी स्थापना राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 के तहत की गई थी। कथन दो है, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं और कथन तीन है, इसके निर्णय सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 से बंधे होते हैं। उपरोक्त में से कितने कथन सही है ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। हाल ही में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी एनजीटी ने बिना मंजूरी के चल रही दो प्लास्टिक रिसाइकलिंग इकाइयों पर जुर्माना लगाने का आदेश दिया है। आपको बता दें कि एनजीटी पर्यावरण संरक्षण और वनों एवं अन्य प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए एक विशेष निकाय है। इसे राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 के तहत स्थापित किया गया, इसलिए कथन एक सही है। इसी के साथ भारत एक विशेष पर्यावरण न्यायाधिकरण स्थापित करने वाला दुनिया का तीसरा देश बन गया।
इस ट्रिब्यूनल की संरचना की बात करें तो इसमें एक अध्यक्ष, न्यायिक सदस्य और विशेषज्ञ सदस्य शामिल होते हैं। अध्यक्ष की नियुक्ति भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी सीजीआई के परामर्श से केंद्र सरकार द्वारा की जाती है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। ये ट्रिब्यूनल प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों द्वारा निर्देशित होता है। ये सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 या भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के तहत प्रक्रिया से बंधा नहीं है, इसलिए कथन तीन सही नहीं है। इस प्रकार केवल एक कथन ही सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। अगला प्रश्न है, Navroz के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, यह एक पारसी नववर्ष है। कथन दो है, दुनिया भर में यह पारसी पंचांग के पहले महीने में मनाया जाता है। और कथन तीन है, भारत में पारसी शहंशाह कैलेंडर के मुताबिक नया साल मनाते हैं। उपयुक्त में से कितने कथन सही है यह बताना है आपको। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, सभी तीन कथन सही है। आज यानी 16 अगस्त को देश भर में पारसियों द्वारा पारसी नववर्ष मनाया गया। पारसी नववर्ष, जिसे Navroz के नाम से भी जाना जाता है, का अर्थ नया दिन होता है, इसलिए कथन एक सही है। बता दें कि पारसी दुनिया के सबसे पुराने एकेश्वरवादी धर्मों में से एक पारसी धर्म का पालन करते हैं। दुनिया भर में Navroz पारसी पंचांग के पहले महीने यानी कि 21 मार्च को मनाया जाता है, इसलिए कथन दो सही है। जबकि भारत के पारसी Navroz को शहंशाही पंचांग के मुताबिक मनाते हैं, इसलिए कथन तीन सही है। शहंशाही पंचांग में लीप वर्ष शामिल नहीं है, जिसका अर्थ है कि यह दिन वसंत विषुव के मूल दिन से 200 दिन आगे बढ़ गया, जो इस वर्ष 16 अगस्त को पड़ा है। इस प्रकार तीनों कथन सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, सभी तीन कथन सही हैं। चलिए हम पहुंच गए एपिसोड के अंतिम प्रश्न पर। तो अंतिम प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा प्रबल शब्द किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन है लंबी दूरी के रिवॉल्वर, आक्रामक पक्षी प्रजातियां, भारतीय अंतरिक्ष दूरबीन या फिर जहाज रोधी मिसाइल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, लंबी दूरी की रिवॉल्वर। भारत की पहली लंबी दूरी की रिवॉल्वर प्रबल जल्द ही लॉन्च हो सकती है। 32 बोर के चैम्बर वाली यह रिवॉल्वर प्रभावशाली फायरिंग क्षमता प्रदर्शित करती है, जिसकी रेंज 50 मीटर है। ये वजन में हल्की है और साइड स्प्रिंग सिलेंडर से सुसज्जित है। इसका वजन महज 700 ग्राम कारतूस को छोड़कर है। इसके बैरल लंबाई छिहत्तर मिलीमीटर और कुल लंबाई एक सौ सतहत्तर दशमलव छह मिलीमीटर है। इसका निर्माण कानपुर स्थित राज्य के स्वामित्व वाले उद्यम advanced weapon and equipment India यानी A W E I L द्वारा किया गया है, इसलिए विकल्प ए सही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए यानी लंबी दूरी की रिवॉल्वर। चलिए अब नोट कर लीजिए आज के एपिसोड का अभ्यास प्रश्न। तो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हाल ही में चर्चित लैग्रेंजियन यानी लैग्रेंज पॉइंट वन की सबसे अच्छी व्याख्या करता है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए, ये पृथ्वी सूर्यमंडल के कक्षीय तल में एक बिंदु है। ऑप्शन बी, ये प्रशांत महासागर के सबसे गहरे बिंदुओं में से एक का नाम है। ऑप्शन सी, ये केटू शिखर पर सात सबसे तीव्र बिंदुओं में से एक है। या फिर ऑप्शन डी, ये एक प्रकार का नया खोजा गया परमाणविक कण है। तो व्यूअर्स, इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं नए एपिसोड में कुछ और नए सवालों और नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।